इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं how to check the IPO application status. जी हाँ, ध्यान रखिएगा मैं अलॉटमेंट की बात नहीं कर रहा। जब आप इनिशियल स्टेज में ही आईपीओ की एप्लीकेशन लगाते हैं तो उसका स्टेटस कैसे जानना होता है, कैसे वेरीफाई करना होता है। NSE, BSE दोनों प्लेटफॉर्म आपको एक फैसिलिटी और एक फीचर प्रोवाइड करते हैं जिसके थ्रू आप अपनी एप्लीकेशन को वेरीफाई कर सकते हो। तो देखो, जो अलॉटमेंट का स्टेटस होता है वो उसके ऊपर मैंने एक पूरा एक सेपरेट वीडियो बना रखा है कि के fintech, link in time, big share, इनके ऊपर आप कैसे चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे मैं बेसिकली बात कर रहा हूँ कि कभी कभार क्या होता है, आपका यूपीआई मैंडेट फेल हो जाता है, आपने एप्लीकेशन तो लगा दी, तो आपको पता करना है कि भाई मेरा एप्लीकेशन का राइट now status क्या है, तो वो कैसे पता करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं NSE मेथड की, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की। तो अगर आप आईपीओ की एप्लीकेशन यूपीआई मैंडेट के थ्रू लगा रहे हो तो there is a 99% chances कि आपकी जो एप्लीकेशन है वो NSE को जाती है। तो भाई इसके लिए NSE ने जो है एक सर्विस दे रखी है वेरीफाई आईपीओ बिड करके। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको एक रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है, नॉर्मल सा रजिस्ट्रेशन होता है, लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आ, बता देता हूँ कि साइन अप प्रोसेस के अंदर क्या क्या चीज़ें ये मांगता है। इनिशियल्स हो गया आपका, फर्स्ट नेम लास्ट नेम हो गया, आ, आपका डेट ऑफ बर्थ हो गया, ईमेल आईडी हो गया, पैन नंबर हो गया, मोबाइल नंबर, एड्रेस हो गया, कंट्री और एक पासवर्ड यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। उसके बाद भाई यूजर नेम में आप अपनी ईमेल आईडी डालो, आपका पासवर्ड डालो और सिंपली लॉगिन कर लो। तो लॉगिन करने के बाद में कुछ इस तरह से चीज़ें आपको देखने के लग जाएगी। अब ऊपर ही ऊपर जो है सिम्बॉल दिया हुआ है, तो जिस भी आईपीओ के अंदर आपने अप्लाई कर रखा है ऑलमोस्ट सारे देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि मान लो मैं नॉर्थन एआरसी का यहाँ पे चेक करना चाहता हूँ तो वो मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद में यहाँ पे आपको अपनी एप्लीकेशन नंबर डालनी है, तो जिस भी ऐप के थ्रू आपने अप्लाई कर रखा होगा वहाँ पे आजू बाजू देखिए आपको एक एप्लीकेशन नंबर देखने को मिल जाएगा। उस एप्लीकेशन नंबर को सिंपली यहाँ पे आपको पुट करना है और गेट द डेटा के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी बिड की डिटेल्स आ जाती है। अब यहाँ पे आप प्रॉपर देख सकते हैं कि आपका यूपीआई यहाँ पे प्रॉपर मैंडेट होके NSE को यहाँ पे जा चुका है कि नहीं जा चुका। कई बार जैसे यूपीआई फेल हो जाता है या यूपीआई मैंडेट हो गया लेकिन आपने आईपीओ की एप्लीकेशन को ही डिलीट कर दिया, तो इस टाइप का अगर कोई भी अगर आपको स्टेटस चेक करना है सीधा NSE की साइट के ऊपर यहाँ पे आप डेटा डालकर स्टेटस चेकआउट कर सकते हो। इसके अलावा भाई अगर मैं BSE की बात करूं तो अगर आप मान लो आईपीओ की एप्लीकेशन एएसबीएफ फैसिलिटी के थ्रू अप्लाई करते हो, यानी नेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग के थ्रू यहाँ पे अप्लाई करते हो डीपीआईडी वगैरह डालकर, तो there is a 99% chances कि आपकी एप्लीकेशन BSE के अंदर जाती है। तो ये लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। यहाँ पे आपको कोई भी सेपरेट रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है, सिंपली अपना इक्विटी सेलेक्ट करो और जिस भी आईपीओ का स्टेटस चेक करना है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मान लो मैं पीएन गाडगिल ज्वेलर्स का चेक कर लेता हूँ और यहाँ पे तो यार एप्लीकेशन नंबर डालने की भी जरूरत नहीं है, सिंपली अपना पैन नंबर डाल के आप चेक कर सकते हो। तो जैसे आप देख सकते हो स्क्रीन के सामने नीचे आपकी प्रॉपर बिडिंग की details, application number, PAN number, bid ID हो गया, कौन सी डेट को लगाया, कितने शेयर्स लगाए, प्राइस हो गई, तो ये सब कुछ आपको दिखा देगा और नीचे अलॉटमेंट और यूपीआई का स्टेटस भी दिखा देगा। तो भाई इस तरीके से यहाँ पे आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक कर सकते हो। बाकी अगर आपको रजिस्ट्रार के साथ में अलॉटमेंट का स्टेटस चेक करना है तो उसका एक डिफरेंट पूरा प्रोसीजर रहता है। जो भी आईपीओ का रजिस्ट्रार है आप उनकी साइट के थ्रू चेक कर सकते हो, बाकी ईमेल्स के थ्रू भी आपको अलर्ट्स वगैरह मिल जाते हैं।
बाकी हम लोगों ने आईपीओ के ऊपर पूरी एक प्लेलिस्ट बना रखी है जिसमें आपको ए से लेकर जेड तक सब कुछ यहाँ पे जानने को मिलेगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और प्लीज़ हमारे एक WhatsApp Group है specially for the IPO retail investor, उसको ज्वाइन करना मत भूलिएगा, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप लोग की कोई भी डाउट्स है इस वीडियो के रिगार्डिंग कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.